आज की वीडियो में दोस्तों बात होगी एसएससी जीडी के बारे में। एसएससी की भर्ती आ गई है तो उस भर्ती में कितनी उम्र चाहिए, कितनी लंबाई चाहिए, कितनी पढ़ाई चाहिए और कितनी दौड़ आपको लगानी पड़ेगी। आज की वीडियो में महिला और पुरुष दोनों को जानकारी दी जाएगी। उम्र दोनों के लिए सेम है, आपकी लंबाई अलग अलग है, लड़कियों के लिए अलग है और लड़कों के लिए अलग है, दोनों को हम बताएंगे। उसके बाद पढ़ाई दोनों की सेम है, क्वालिफिकेशन दोनों की सेम है, ये भी हम दोनों को बताएंगे। दौड़ भी अलग है, ये भी हम लड़कों को अलग बताएंगे, लड़कियों को अलग बताएंगे इसी वीडियो में। इस वीडियो को पूरा देखें अगर आप एसएससी में जाना चाहते हैं। पूरी जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं कि कितनी उम्र, कितनी लंबाई और कितनी पढ़ाई आपकी रहने वाली है और कितनी दौड़ आपको लगानी पड़ेगी। वीडियो को पूरा देखें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। जैसे कि एसएससी के फॉर्म ओपन हैं, अगर आप फॉर्म के बारे में ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हो तो हमें इंस्टा पे मैसेज करें। इंस्टा पर तभी मैसेज करना है, पहले इस वीडियो को देख लेना है। अगर आपके पास जो मैं अभी बताऊंगा सब कुछ है तभी इंस्टा पे मैसेज करना फॉर्म के लिए। अगर इसमें से आपके पास कुछ भी कम है तो फिर मत करना, क्योंकि फिर आप उसके लिए फॉर्म नहीं लगा सकते हो, उसके लिए भर्ती नहीं देख सकते हो। पहले इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपके पास उम्र, लंबाई, पढ़ाई, दौड़ आप लगा सकते हो तो फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज करना फॉर्म के लिए कि फॉर्म की लास्ट डेट क्या है, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, पूरी जानकारी फिर मैं दे दूंगा। पहले वीडियो को पूरा देख लेना, पूरी जानकारी ले लेना कि आपके पास जो मैं अभी बताऊंगा अगर आपके पास है तो तभी आप हमें इंस्टा पे मैसेज करना, ठीक है। लड़की हो लड़का कोई भी आप मैसेज कर सकता है। चलो अभी आपको जानकारी देते हैं सबसे पहले उम्र, लंबाई और पढ़ाई की। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आप सबकी क्वालिफिकेशन, मतलब कि कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए। लड़कियों को लिए और लड़कों के लिए सेम क्वालिफिकेशन है, आपको 10वीं पास होना चाहिए, सिंपल 10वीं पास। इसमें कोई परसेंटेज नहीं देखी जाएगी, ना ही इसमें ग्रेस मार्क्स आपका देखा जाएगा। आप पास होने चाहिए 10वीं क्लास में, आपकी कोई भी परसेंटेज नहीं देखी जाएगी, सिंपल 10वीं पास होने चाहिए। आपको इसमें B S F, C S F, C R P F, S S B, I T B P, Assam rifle और S S S S F, ये सब पोस्ट आपको मिलने वाली है इस भर्ती में। ये जो मैंने क्वालिफिकेशन बताई है अगर आपके पास है तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म लगा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों हाइट और वेट चेस्ट के बारे में। आप सबकी बात करें दोस्तों, हाइट लड़कों के लिए जो जनरल लड़के हैं, ओबीसी और एससी लड़के हैं, उनके लिए 170 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, ठीक है। एसटी लड़के हैं, जो एसटी लड़के हैं उनको 165 सेंटीमीटर हाइट चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हाइट लड़कियों की। लड़कियों की हाइट चाहिए जनरल, ओबीसी और एससी लड़कियों की हाइट चाहिए 157 सेंटीमीटर और एसटी जो गर्ल्स हैं, एसटी गर्ल्स हैं उनको 155 सेंटीमीटर, ठीक है। अब बात कर लेते हैं लड़कों की चेस्ट 80 से लेके 85 तक आपका 80 नॉर्मल चाहिए, 5 का फुल चाहिए, ठीक है, 85 आपकी होनी चाहिए सेंटीमीटर में। और जो मेल है एसटी के, उनकी 76 होनी चाहिए नॉर्मल, और 80 80 आपकी फलाके चाहिए, ठीक है। उसके बाद लड़कियों की चेस्ट तो नहीं होती है। रनिंग की बात करें तो ये जो लड़के हैं, बॉयज़ हैं, एसटी के हो, ओबीसी को हो, एसटी के हो, कोई भी आपकी कास्ट है तो आपको पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में कवर करनी है, पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में। लड़कियों की बात करें तो दोस्तों, लड़कियों की बात करें तो सोलह सौ आठ मिनट में, अगर आप जनरल हो, एसटी हो, आपको साढ़े आठ मिनट में सोलह सौ रनिंग कवर करनी है लड़कियों को, ठीक है। लड़कियों का भी दौड़, रनिंग, चेस्ट सब कुछ मैंने बता दिया है लड़कों को और लड़कियों को भी बता दिया है। तो अब बात कर लेते हैं उम्र की कि क्या उम्र रहेगी, ठीक है। सबसे पहले बात करें जर्नल की। जर्नल लड़के और लड़कियां अठारह से तेईस वर्ष तक, और ओबीसी, एससी, एसटी इनको तीन तीन और पाँच पाँच साल की छूट दी जाएगी। आपको अपनी कास्ट पता होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं ओबीसी और एसटी एससी की उम्र कितनी है। चलो आपको अभी बता, जो ओबीसी हैं आपको मैं बताना चाहता हूं अठारह से छब्बीस वर्ष तक आपकी एज होनी चाहिए। ओबीसी लड़के जितने भी हैं, लड़कियां हैं, उनकी छब्बीस वर्ष तक। जहां पर देखिए एसटी और एससी, ठीक है, इनको अट्ठाईस वर्ष चाहिए, ओबीसी को छब्बीस वर्ष और जनरल को तेईस वर्ष, ठीक है, अठारह से, लड़की हो लड़का हो। यही आपको उम्र, लंबाई भी मैं बता चुका हूँ, क्वालिफिकेशन भी बता चुका हूँ और दौड़ भी बता चुका हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।